Hi twelvies, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और गाइस आज के इस वीडियो में हम इतना इंटरेस्टिंग चैप्टर अपनी indian economy बुक से करने वाले हैं जिसमें आपको बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट पता चलने वाले हैं। सो, यहाँ पर हम India का कंपैरिजन करने वाले हैं with China and Pakistan. So guys इस चैप्टर का नाम क्या है जो कि हमारी indian economy का लास्ट चैप्टर है। इसके साथ हमने सारे ही चैप्टर कवर कर चुके हैं। सो लास्ट चैप्टर का नाम है comparative development experience of India and its neighbour. Neighbours में हमने चाइना को ले लिया और पाकिस्तान को और कंपैरिजन किया India के साथ। तो लगभग जो शुरुआत थी गाइस वो सिमिलर रही India चाइना पाकिस्तान की। कैसे रही शुरुआत, देखो स्टार्टिंग कैसे हुई कि India को आज़ादी मिली थी 1947 में 15 अगस्त को, जबकि पाकिस्तान को मिली थी सेम एक दिन पहले हमसे 14 अगस्त 1947। जबकि चाइना की अगर हम बात करें गाइस तो चाइना में the people Republic of China का गठन हुआ था जो कि 1949 में हुआ था, जिन्होंने चाइना की इकॉनमी को संभाला था। ठीक है, तो लगभग सिमिलर ही हम लोग आसपास ही हैं जब हमने अपनी शुरुआत करी। तो India तो आज़ाद हुआ था, किससे आज़ाद हुआ था, किससे आज़ाद हुआ थे हम लोग? अंग्रेजों से, राइट। उसके बाद हमने अपनी इकॉनमी को खुद अपने हाथों में लिया और चलाने लगे। ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ हम तीन इकॉनमी में क्या चीज़ें सिमिलर थी guys, five year plan. Five year plan क्या होते हैं, जब हम पाँच सालों का उद्देश्य बनाते हैं और उस पर काम करते हैं, फिर पाँच साल के बाद नए उद्देश्य बनते हैं हमारे, फिर हम उन्हें अचीव करने में लग जाते हैं। India ने फाइव ईयर प्लान स्टार्ट कर दिए थे अपने 1951 में, यानी कि India ने जल्दी शुरुआत करी, जबकि पाकिस्तान ने 1956 में शुरुआत करी और इसके बाद इससे पहले ही चाइना कर चुका था 1953 में। तो आपको ये ईयर याद होने ज़रूरी है इस चैप्टर में पढ़ते वक्त। अब देखो बहुत सारे अभी भी आपको पता है यूक्रेन और रशिया के बीच, यूक्रेन और कहाँ के बीच लड़ाई हो रही है, रशिया के बीच में लड़ाई हो रही है। तो काफ़ी लड़ाइयाँ उस समय पर भी थी और उस लड़ाइयों के बीच में इन देशों ने अपनी प्रोग्रेस को स्टार्ट किया था। कोल्ड वर्ल्ड वॉर भी चला, वैसे भी सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी चला, तो काफ़ी सारी लड़ाइयाँ थी, लेकिन इन्होंने अपने देश को आगे बढ़ाने का जिम्मा उठाया था। अब यहाँ पर हम बात करेंगे गाइस चाइना की इकॉनमी की, क्योंकि चाइना के मतलब हम वन बाय वन चाइना के और पाकिस्तान फिर India पर भी आएंगे, पर चाइना की इकॉनमी में बहुत सारे इंटरेस्टिंग फैक्ट है जिस पर क्वेश्चन आते हैं और जानने बड़े इंटरेस्टिंग से हैं जो आपको जानने चाहिए मेरे ख्याल से। सो गाइस जो चाइना था ना, वहाँ पे the people Republic of China बना 1949 में। ठीक है, अब चाइना आप जानते हो कि सबसे ज़्यादा पॉपुलेशन अगर मैं पूछूं कहाँ पर है तो आप बोलोगे चाइना में है, सेकेंड नंबर में India में है। चाइना में पॉपुलेशन ज़्यादा होने के साथ साथ ही उसका एरिया भी बहुत ज़्यादा है, जो कि वर्ल्ड की थर्ड लार्जेस्ट कंट्री में आता है। इससे पहले कनाडा एंड रशिया आते हैं, उसके बाद चाइना आता है। ओल्डेस्ट सिविलाइजेशन या ओल्डेस्ट पीपल की बात करें तो वो भी चाइना में मिलते हैं। चाइना में काफ़ी लैंग्वेजेस बोली जाती है, सिनो तिब्बतियन एंड ऑल, बहुत सारी लैंग्वेज बोली जाती है। तो चाइना में काफ़ी सारी चीज़ें हैं जो इंटरेस्टिंग सी है।
चाइना ने गाइस जब अपनी शुरुआत करी थी आगे बढ़ने की, तो उन्होंने क्या किया, जब ये इसका गठन हो गया तो इन्होंने प्राइवेट ओन जो लैंड थे वो गवर्नमेंट ने अपने हाथों में ले लिए। गवर्नमेंट ने जिम्मा उठाया कि अब हम इसे आगे बढ़ाएंगे। तो सबसे पहले इन्होंने जो अपना कैंपेन स्टार्ट किया उसका नाम था great leap forward campaign. Great leap forward campaign कब स्टार्ट हुआ था गाइस? 1951, 58 में initiated by the Mao, M A O, Mao ने स्टार्ट किया था। बेसिकली इस कैंपेन का मकसद क्या था? इकॉनमी को मॉडर्नाइज करना। और मॉडर्नाइज कैसे कर सकते थे हम लोग? इंडस्ट्रियलाइजेशन प्रोसेस से। तो लोगों को बोला गया कि आप अपने बैकयार्ड यानी कि घरों के पीछे इंडस्ट्रीज को सेटअप करो और मॉडर्न मॉडर्नाइजेशन लेके आओ, यानी कि इंडस्ट्रीज देखो देश में आ, आगे बढ़ने का जो सोर्स होते हैं ना गाइज, एग्रेरियन इकॉनमी से इंडस्ट्रियलाइजेशन, इंडस्ट्रियलाइजेशन से सर्विस सेक्टर में जाने को माना जाता है। तो यानी कि अगर किसी देश की पॉपुलेशन सर्विस सेक्टर में ज़्यादा इन्वॉल्व है तो उसे इकॉनमी को डेवलपमेंट की तरफ ज़्यादा माना जाता है, ठीक है। अब India की अगर मैं बात करूँ तो हम लोग बहुत ज़्यादा प्राइमरी सेक्टर पर यानी कि एग्रेरियन इकॉनमी पर डिपेंड है। तो इन्होंने अपना उद्देश्य यही रखा कि एग्रेरियन से हमें कहाँ आना है, इंडस्ट्रियलाइजेशन में। इसलिए लोगों को कहा गया आप अपने घरों के पीछे इंडस्ट्रीज़ का सेटअप करो, ठीक है। और वहाँ पर क्या कर दिया गया, एक कम्यून सिस्टम बना दिया गया, यानी कि लोगों का संगठन बना दिया गया। लोग जो इंडिविजुअल लैंड होल्डर्स थे उनसे ज़मीनें लेकर उनको कलेक्टिव पार्ट्स में बना दिया गया, यानी कि उनको मिला दिया गया ताकि एग्रीकल्चर में प्रोडक्शन ज़्यादा हो सके। लेकिन गाइस उस समय पर 26,000 कम्यून्स बन चुके थे, लेकिन इन्होंने जो आ, नुकसान सहा था वो उस समय पर गाइस जो ड्रॉट पड़ा, सूखा पड़ा था, उसका पड़ा था। और इसमें अराउंड पता कितने लोग मर गए थे, 30 मिलियन लोगों की इसमें डेथ हो गई थी। तो great leap forward campaign ने ऑफकोर्स कुछ प्रॉब्लम भी फेस करी, बट येस इन लोगों का जो मकसद था एग्रेरियन टू इंडस्ट्रियलाइजेशन, उस पर इन्होंने काफ़ी अच्छा जोर दिया। सेकेंड चीज़ गाइज थी ग्रेट प्रोलेटेरियन कल्चर रिवॉल्यूशन। ये क्या था? ग्रेट प्रोलेटेरियन कल्चर रिवॉल्यूशन 1965 में माओ ने स्टार्ट किया था, जो 1966 से 76 तक अराउंड 10 साल चला था। इसमें था क्या? इसमें लोगों को, स्टूडेंट्स को कंट्री साइड पर भेजा जाता था जहां पर वो इंडस्ट्रियल एंड अदर कामों को सीख के आते थे। उन्हें सिखाता कौन था? उन्हें सिखाता था रशिया। उसके बाद चाइना और रशिया में लड़ाई हो जाती है। रशिया अपनी जो पर्सन होते हैं जिनको उन्होंने एम्प्लॉय कर रखा होता है वहाँ पे सिखाने के लिए, उसको वापस ले जाता है। तो ये इन्होंने इस रेवोल्यूशन में सीखा, जहाँ पे इन्होंने रशिया के लोगों से कंट्री साइड पर जाके काम सीखा था। तो ये भी इन्हों का एक तरीके से आगे जाने का मकसद था, लेकिन बाद में लड़ाई की वजह से सब चौपट हो गया। थर्ड गाइस इन्होंने क्या करा, रिफॉर्म इंट्रोड्यूस करे चाइना में।
रिफॉर्म किस तरीके से यूज़ कर रहे थे गाइज, तो उसे अब हम पढ़ते हैं। सो गाइज अब हम रिफॉर्म्स इंट्रोड्यूस इन चाइना को पढ़ेंगे। वहाँ पर थोड़ा सा स्पेस कम लग रहा था, अभी थोड़ा फेस खुल, स्पेस खुला खुला है। सो, देखो रिफॉर्म्स जो चाइना में इंट्रोड्यूस किए गए थे वो 1978 में किए गए थे, जो कि दो पार्ट्स में थे। पहले पार्ट में जो इन्होंने फेज में जो चेंजेस करे थे वो agriculture, foreign trade and investment में करे थे। बेसिकली एग्रीकल्चर में क्या चेंज किया था इन्होंने, तो आपको पता है great leap forward, great leap forward campaign में इन्होंने क्या किया था, इन्होंने लोगों से ज़मीनें ले ली थी और उसको क्या करा था, कलेक्टिव कर दिया था और कलेक्टिवली प्रोडक्शन किया गया था एग्रीकल्चर का। लेकिन अब इन्होंने वही चीज़ों को डिवाइड कर दिया गया, यानी कि फार्म को डिवाइड करके इंडिविजुअल्स को दे दिया गया। दूसरी चीज़, उससे होने वाली इनकम गवर्नमेंट को सिर्फ टैक्स के रूप में जाएगी, बाकी इनकम इंडिविजुअल सेक्टर की थी। तो इनिशियल फेज में इन्होंने ये काम करे। सेकेंड फेज में इन्होंने क्या काम करे थे गाइस, कि जो प्राइवेट फर्म्स हैं या प्राइवेट लोग हैं उनको बोला गया कि आप गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर सकते हो, यानी कि टाउनशिप हो गया, प्राइवेट फर्म्स हो गई, इंडिविजुअल हो गए, उनको बोला गया कि आप गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन करो, ठीक है। अब वो लोग भी प्रोडक्शन करने लगे और गवर्नमेंट में पब्लिक सेक्टर भी गुड्स एंड सर्विसेज का प्रोडक्शन कर रहा था। तो आपस में क्या हुआ, पब्लिक सेक्टर को कंपटीशन फेस करने को मिला। तो ये रिफॉर्म कब इंट्रोड्यूस किया गया चाइना में, 1978 में। तो यानी कि इन्होंने जो पहले great leap forward campaign में चीज़ें करी थी, अब इन्होंने उस चीज़ों में चेंजेस लेके आए थे। फोर्थ चीज़ क्या करा इन्होंने, dual price, dual pricing in a reform process. अब डुअल प्राइसिंग का क्या मतलब होता है, डुअल प्राइसेस का मतलब होता है दो प्राइस चार्ज करना। तो यहाँ पर इन्होंने फार्मर्स एंड इंडस्ट्रीज के लिए एक पर्टिकुलर प्राइस फिक्स कर दिए थे उनके इनपुट्स के लिए कि भैया फार्मर्स को खरीदना है कोई सामान प्रोडक्शन के लिए या फिर इंडस्ट्रीज को खरीदना है कोई सामान प्रोडक्शन के लिए, तो उनके लिए जो प्राइस होगा वो गवर्नमेंट डिसाइड करेगी। अगर हमें खरीदना है एज अ इंडिविजुअल तो जो मार्केट में प्राइस चल रहा है हम उस पर खरीदेंगे। तो that is the dual pricing, यानी कि दो प्राइसेस चार्ज किए जाते थे। तो फार्मर्स एंड इंडस्ट्रीज के लिए गवर्नमेंट डिसाइड करती थी, हमारे लिए मार्केट डिमांड एंड सप्लाई। उसके बाद था गाइस स्पेशल इकोनॉमिक जोन, यानी कि यहाँ पर स्पेशल इकोनॉमिक जोन बना दिए गए ताकि बाहर के इन्वेस्टर्स जो हैं चाइना में आके इन्वेस्टमेंट करें। सो आप देख सकते हो कि चाइना में इन्वेस्टमेंट्स काफ़ी ज़्यादा है। चाइना का अगर आप इंडस्ट्रियलाइजेशन का प्रोसेस देखो वो भी बहुत अच्छा है। अगर आपने देखा हो कि किस तरीके से गाइस चाइना ने जो शुरुआत करी इंडस्ट्रियलाइजेशन को फोकस करते हुए, वो आज उनका रिजल्ट नज़र आता है। चाइना भले ही हम मजाक उड़ाते हैं उसके सामान का, लेकिन चाइना के जो प्रोडक्ट है वो वाकई तारीफ़ के योग्य होते हैं, चाहे आपके मच्छर मारने वाला रैकेट ही क्यों ना हो, क्योंकि वहाँ पर जिन चीज़ों के बारे में अभी हम सोच भी नहीं पाते वो वहाँ पर चीज़ें बन चुकी हैं जस्ट बिकॉज ऑफ इंडस्ट्रियलाइजेशन। वहाँ पे टेक्नोलॉजी वाइज काफ़ी अच्छी चीज़ें उपलब्ध हैं। आप अगर कंपेयर करोगे India के साथ तो India में अभी भी नहीं है, ये हमारे लिए थोड़ी सी दुख की बात है, बट चाइना में उपलब्ध हैं चीज़ें, इंडस्ट्रीज़ के गुड्स, टेक्नोलॉजी वाइज चाइना हमसे मच बेटर है। सो गाइज ये चाइना की थ्योरी पार्ट था, आई होप आप लोगों को समझ आया होगा। अगर फिर भी कोई क्वेरी है तो आप इंस्टाग्राम पर मेरी आइडिया Tabitamassey पूछ सकते हो या फिर youtube पर कमेंट के थ्रू। Thank you.